क्यूं नहीं स्कूलों में शिक्षक मिल पाते, क्यूं नहीं स्वास्ति की सुविधाय मिल पाती, क्यूं नहीं लोगों को रोजगार मिल पाता आखिर ये नकसलवाद का तोड़, विकास के माध्यम से हम किस तरहां से पाएं, आज इसी पर हमारा ये सत्र है और इसकी शुरुआत में मैं प्रारंभिक भाशन के लिए जाने माने शिक्षा विद एस्ट्रोनमी और एस्ट्रोफिजिक्स में विशेशक गिता और शोध करता जिन्होंने कई शिक्षन संसानों में कारी किया, पंडेत रविशंकर शुकला यूनिवरसिटी रायपूर के वाइस चांसलर साब, प्रफेसर शियो कुमार पांडे जी हमारे साथ हैं, हम उनके विचारों को सुनना चाहेंगे, प्रफेसर शियो कुमार पांडे जी मुझे बेहत खुशी है और मैं अत्यन्थी गौरवानमित हूँ इस छात्रों के महाकुम्भ में अपने आपको पाकर एक ऐसा महाकुम्भ जिसका आयोजन ये संसा चौथी बार यहां करने के लिए उपस्थित हुई है आज ये आखरी दिन और आज हमारे मंच में आशीन अतितिगन आमंत्रित देवियों और सज्जनों एवं मेरे प्री शात्र शात्राओं बित्रों आज युवा दिवस है स्वामी बेवेकानन जी का जन्व दिवस अवतरन दिवस वो स्वामी जी जिने हम युवाओं के प्रणिंता मानते हैं उनको मैं साधर स्द्धा सुमन अरपित करते हुए आज के इस युवा दिवस के अउसर पर मैं अपने युवाओं का साधर अभिनंदन स्वागत सेल्यूट टु दे यूथ हाफ इंडिया पित्रों जो विसे जस पर मुझे शुरुआत करनी है संभवता मुझे यह दाई तिसली दिया गया कि मैं ऐसे राजिस से आता हूँ 37 गड़ जहां नक्सली समस्या घेरे हुए है विकास लगातार हो रहा है लेकिन वह छेत्र जिसे हम जैसा अगी बताया गया जिसे हम रेट कॉरिडॉर कहते हैं उन छेत्रों में अभी भी वहां की जनता विकासों से मीलो दूर है जैसे हम नक्सलाइट्स कहते थे मित्रों आप सब जानते हैं मुझे कहानी दोहरानी की ज़रूरत नहीं है सुरूआत कैसे हुई लेकिन एक छोटी से नगर नक्सल वारी से सुरूआत हुई यहां अन्डोलन वाइलेंस का ऐसा सुरूप ले शकी है ऐसा सुरूप ले चुकी है जिससे हम में से कोई बरदास करना नहीं चाहेगा सवाल यह है यदि हम चाहते है कि ऐसा नक्सलिजम जो हमारे देश के लगवग 40% भूबाग वे फैल चुका है ऐसा नक्सलिजम जो जहां तक कि जनसंख्या के सवाल जहां से यह सब प्रभावित हो रहे है वो अलगवग हमारी जनसंख्या का एक सितिहाई से ज़्यादा हिस्सा है इसकी वज़ह क्या है इनके इनसे दूर रहने के लिए इनसे निजाद पाने के लिए हमें उन मूल तत्तो पर जाना होगा जिसकी वज़ह से ऐसे नक्सलिजम की शुरुआत हुई थी और यह कहनी की जरुरत नहीं है कि इसके मूल बीज में जो चीज उपस्तित है जिसकी वज़ह सुरुआत हुई है वह है विकास विकास और केवल विकास तो एक लाइन में दिमिशुरुआत कहनी हो तो मैं कहूंगा नक्सलिजम का एक ही रास्ता है वह है विकास और केवल विकास ऐसा विकास जिसमें बगर भेद भाव के बगर वरन भेद के बगर रिजिनल डिफरंस के सब जगह जाए एक ऐसा विकास जिसका मतलब केवल बड़े बड़े कार खाने खोलने नहीं होने चाहिए ऐसा विकास जिसमें मानव समाज की मूलफूत आवशकताएं है चाहे वो ड्रिंकिंग वाटर की समस्या हो चाहे रहने की समस्या हो चाहे liveryhood की समस्या हो या फिर health की समस्या हो आवागमन के साधन जुडानों की समस्या हो जहाँ सिखषा के ऐसे मंदिर बने जहाँ वो हिस्सा जो नक्क्षल से सभी ज्यादा प्रहौईत है वहाँ के बच्चे भी अच्छी सिखषा पासके वो सिक्षा जिसकी कल्पना स्वामी विविगानन नी की थी एजुकेशन जो हमारे चरत्र जिर्मान में सहायक हो सके वो सिक्षा जो हमको पैरों पे खड़ा रखना सिखा सके वो सिक्षा जो दूसरों की सेवा करना सिखा सके बित्रों क्या हो गया है मेरे देश को वो देस जिसे आजारी दिलाने के लिए महात्मा गौनदी ने सत्य collector अहिंसा की का सहरा लिया जिनों होने तीन पंदर हमारे सामने रखे उन पंदरों को भूल गए उस अहिंसा को भूल गए और देखिए हमारे सामने ऐसे हिंसक तत्थ हुमारे सामने मुझूद है जो कहने के तो अपने है लेकिन उनकी समस्या पूरे देश के में होने में विकास में एक बहुत बड़ी बाथाग बनी हुई है मेरे आज के दिन मेरे युवा साथियों से मेरा आउखान है भविस्त आप हमारे भविस्त हो यह बड़ीती हुई समस्या में जब तक आप सरीक नहीं होगे जिसके लिए यह संसा इतना बड़े आयोजन की है तब तक मैं नहीं समस्ता क्योंकि आपी में से लोग डेवलप्मेंट के उन तमाम शित्रों में जाएंगे कोई कलेक्टर बनेगा कोई इंजिनियर बनेगा कोई जन्प्रतेनिफी बनेगा यही विवाग यही विकास की धारा बहाने में सब हागिता निर्वाते हैं तो आपको तैय करना है कि आने वाले समय में नक्सलिजम को हम विकास की धारा बहा करके कैसे समाप्त कर सकें आपने मुझे बुलाया मेरा सम्मान किया उसके लिए बहुत सारी आपको धन्यवाद और ऐसे आयोजन के लिए आयोजन को धेर सारी बधाईयां बहुत बहुत सुपकामनाएं जैहिन बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर पांडे बहुत बहुत धन्यवाद आपके विचारों के लिए